एक और डाउट है इस चैप्टर से, तो जो कि बच्चे ने पूछा है कि Planning को हम किस level पर कंसीडर करें, Planning टॉप level पर आएगा या ऑल लेवल्स पर आएगा। ये कंफ्यूजन पहले तक फर्स्ट चैप्टर तक हमें बिल्कुल क्लियर थी, जब हमें टॉप level के फंक्शन में दिया गया था planning is the function of top level, वहाँ पे साफ-साफ बताया गया था टॉप level के फंक्शंस के अंदर framing of plans and policies, plans form करना और पॉलिसीज बनाना, ये टॉप level का फंक्शन वहाँ पे बोल दिया गया था। लेकिन समस्या तब खड़ी हुई जब हमने Planning चैप्टर पढ़ा और वहाँ पर हमने देखा Planning को एक फीचर में प्रिवेसिव की तरह दिखाया गया कि planning is required at all level of management. तो यहीं पर क्लियर हो जाता है जब हम यहाँ पर पढ़ते हैं Planning में, तो यहाँ पे बोला गया planning is required at all level of management. और यहाँ पर ही देखो it is not a function restricted to top level only. यहाँ पर ये सीधे सीधे बोला कि ये सिर्फ टॉप level का फंक्शन नहीं है, सिर्फ टॉप level का फंक्शन नहीं है, but plan is done by managers at every level. Plans जो बनाए जाते हैं हर एक level पर बनाए जाते हैं, लेकिन यहाँ पर प्लान्स के साथ पॉलिसीज बनाना जोड़ा गया है। पॉलिसीज आप वर्कर्स के साथ डिस्कस करके नहीं बनाओगे ऑर्गेनाइजेशन की, क्या रूल्स रहेंगे, क्या रिस्ट्रिक्शंस रहेंगी, क्या हमारी टर्म्स एंड कंडीशन रहेंगी जॉब की, वो आप वर्कर्स के साथ या मजदूरों के साथ बैठकर नहीं डिस्कस करोगे, गेट कीपर के साथ बैठकर डिस्कस नहीं करोगे। तो पॉलिसीज बनाना, प्लान्स के साथ पॉलिसीज बनाना, ये टॉप level का काम है। लेकिन उन जो टॉप level ने गोल सेट कर दिए, पॉलिसीज बना दी, फिर उनको इंप्लीमेंट करने के लिए भी प्लान्स बनाने पड़ेंगे, छोटे-छोटे बड़े गोल को अचीव करने के लिए छोटे-छोटे प्लान्स बनाने पड़ेंगे, ऑपरेशनल प्लान्स बनाने पड़ेंगे। तो वो प्लान्स जो बनाए जाते हैं वो डिपार्टमेंटल मैनेजर्स या सुपरवाइजरी level पर भी बनाए जाते हैं। All lower level managers make plan to support overall organisational objectives and carry on, carry on day to day activities. समझ गए? तो हर व्यक्ति Planning करता है लेकिन अपने level के अकॉर्डिंग। Planning हर एक level पर की जाती है लेकिन अपने level के अकॉर्डिंग की जाती है कि अगर, अ, टॉप level Planning करेगा तो ऑर्गेनाइजेशन के रूल्स, रेगुलेशंस और पॉलिसीज और ऑब्जेक्टिव्स डिसाइड करने के लिए करेगा। मिडिल level Planning करेगा उन्हीं टॉप level की प्लानिंग्स को इंप्लीमेंट करने के लिए Planning करेगा, और सुपरवाइजरी level उन्हीं इंप्लीमेंटेशन को और आगे बढ़ाने के लिए डे टू डे एक्टिविटीज को एग्जीक्यूट करने के लिए Planning करेगा। तो Planning तो हर एक level पर होगी, ये बात तो क्लियर है। अब एग्जाम में हमें एमसीक्यू आएगा तो हम किस पे क्लिक करेंगे, ये हमें समस्या यहाँ पर खड़ी हुई है। तो इसके लिए मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि इसको आपको जब भी एग्जाम में आएगा, जब भी ये टॉपिक आपके एग्जाम में आएगा तो आपको देखना है किस पॉइंट ऑफ व्यू से ये बात बोली जा रही है, किस पॉइंट ऑफ व्यू से ये बात यहाँ पर बोली जा रही है। मैं आपको समझा देता हूँ कैसे कि अगर वो बात बोली गई है आपको, अगर ये बात बोली गई है आपको, अरे भाई चल जा, काय भावुक हो गया, हाँ ठीक है। अगर ये बात बोली गई हमें किसके अकॉर्डिंग, फंक्शंस के अकॉर्डिंग, Planning को एज ए फंक्शन की तरह पूछा गया है, Planning को एज ए फंक्शन, तो फिर वो तो क्या बताया जाएगा, Planning हमने देखा फंक्शन में प्रीवियसली बताया गया, तो आप लिखोगे ऑल लेवल्स, मतलब सभी लेवल्स पे Planning फंक्शन किया जाता है। लेकिन जहां पर बात आ जाती है पॉलिसीज बनाने की, Planning के साथ पॉलिसीज भी लिखा है, रूल्स लिख हो सकते हैं, ऑब्जेक्टिव डिसाइड करना हो सकता है, गोल डिसाइड करना हो सकता है। ये जब बात हो जाए Planning में किसी एक स्पेसिफाइड चीज को करने के लिए बता दिया जाए कि ये Planning के अंदर ये काम कौन करता है, Planning एंड पॉलिसी बनाना, Planning एंड गोल डिसाइड करना, तो फिर वहां पे स्पेसिफाइड हो गया कि ये किस level का फंक्शन है, तो वहां पर आपको level पहचानना है, वो level कौन सा आ जाएगा फिर टॉप level. पॉलिसीज बनाना, गोल डिसाइड करना, ये टॉप level का काम होता है। तो Planning एंड पॉलिसीज डेवलप करना, it is a task of planning. तो ये वाला टास्क जो है Planning का वो टॉप level के द्वारा किया जाता है। बात समझ में? Planning के अंदर बहुत सारी एक्टिविटीज होती हैं, लेकिन ये एक पर्टिकुलर टास्क है पॉलिसीज डिसाइड करने का, तो वो टास्क टॉप level का है। तो अगर टास्क की तरह देखा जाए, काम की तरह देखा जाए, तो वो आ जाएगा आपका टॉप level पे। और अगर ऐसा टास्क हो कि, अ, ऑपरे-, उस प्लान को इंप्लीमेंट करने की बात की जा रही हो और उसको एग्जीक्यू-, उसको एग्जीक्यूट करने के लिए प्लान बनाने की बात की जा रही हो, तो आपको समझ में आना चाहिए वो सुपरवाइजरी level की बात हो रही है कि डे टू डे एक्टिविटीज को कैरी आउट करने के लिए प्लान कौन बनाएगा, डे टू डे एक्टिविटीज को कैरी आउट करने के लिए प्लान कौन बनाएगा। फिर वहां पर ये मत बोल देना कि टॉप level बनाएगा, वो कौन बनाएगा, सुपरवाइजरी level बनाएगा। समझ गए? तो जब टास्क की तरह देखा जाएगा तो आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा ये वाला टास्क कौन से level का मैनेजमेंट करता है, उसके लिए पॉलिसीज भी कौन बना-, उसका प्लान भी कौन बनाएगा, वही level बनाएगा। लेकिन अगर एज ए फंक्शन की तरह देखा जाए कि Planning फंक्शन कैसा फंक्शन है, तो आपको उसको ऑल level का फंक्शन बताना है। तीनों level पे किया जाता है, टॉप level पे भी, मिडल पर भी और सुपरवाइजरी level पर भी। चलिए, आई थो, I hope ये आपका गोल, अ, ये आपका डाउट क्लियर हो चुका होगा। Thank you so much.